दोस्तों ये है यहाँ पे मेरे पास में बॉक्स Samsung Galaxy A7 का, और यहाँ पे दोस्तों सामने ही क्लियर मेंशन है ट्रिपल कैमरास को लेकर। और इनफैक्ट दोस्तों यहाँ पे जो आइकन है वो बताते हैं भैया कैमरास होने वाले हैं एक के नीचे एक के नीचे एक। बाकी दोस्तों हमें पीछे कुछ और हाईलाइट्स भी बताती हैं इस फोन के बारे में, कुछ और डिटेल्स, जहां पे बात हो रही है ट्रिपल इंटेलीकैम, यानी कि भैया कुछ स्मार्ट फीचर्स शायद हमको मिल जाएंगे इन्हीं कैमराज में। आपको मिलने वाला है यहाँ पे इन्फिनिटी डिस्प्ले, दोस्तों फिंगरप्रिंट स्कैनर है वो होने वाला है साइड माउंटेड, और यहाँ पे दोस्तों डिस्प्ले है वो है एक 6 इंचेस का 18:9 एस्पेक्ट रेशियो वाला सुपर एमोलेड स्क्रीन। जो दोस्तों कैमरा कॉम्बिनेशन है वो कुछ ऐसा है कि आपको मिलता है 24 मेगापिक्सल का मेन कैमरा, साथ में है दोस्तों 5 मेगापिक्सल का कैमरा डेप्थ सेंसिंग के लिए, और जो तीसरा कैमरा है 8 मेगापिक्सल का वो आता है अल्ट्रा वाइड लेंस के साथ में। और यहाँ पर जो फ्रंट कैमरा है वो भी है 24 मेगापिक्सल का। और यहाँ पर दोस्तों ये जो वेरिएंट मेरे पास में है ये है 4 GB की रैम 64 GB storage वाला। इसका एक और ऑप्शन भी अवेलेबल है मार्केट में जो कि है 6 GB RAM 128 GB की स्टोरेज के साथ में। यहाँ पर दोस्तों को मिल जाता है सैमसंग का Exynos 7885 processor जो कि एक ऑक्टा कोर प्रोसेसर दोस्तों है। और यहाँ पे अगर आप उसको करते हैं कंपेयर तो ये 636 और 660 के बीच में ही कहीं पे आता है। और बाकी दोस्तों ग्लास डिजाइन है, 3300 mAh की बैटरी है। तो बातें हो गई हैं बहुत सारी। और यहाँ पे दोस्तों जो बॉक्स पे प्राइस लिखी है वो है 25,600 रुपए, लेकिन इस फोन की दोस्तों जो प्राइस है वो है 23,990 रुपए, और जो दूसरा वेरिएंट है वो आता है 28,990 रुपए के साथ में। तो यहाँ पे दोस्तों प्राइस थोड़ी सी ज्यादा ही लिखी है बॉक्स पर। इनफैक्ट अगर दोस्तों इसको करते हैं परचेज अपने HDFC bank के क्रेडिट डेबिट कार्ड के साथ में तो आपको मिल जाएगा एक्स्ट्रा कैशबैक 2000 रुपए का। और मैं यहाँ पे कर रहा हूँ सील्स को ब्रेक एक कैंची के साथ में। I think कि भैया मेरा हाथ ना कटे और बस सील ब्रेक हो जाए। सैमसंग के फोन में ना चारों तरफ बहुत सारी होती है सुरक्षा, और मैं इस कवच को ही तोड़ने की कोशिश कर रहा हूँ। चाकू नहीं है ना मेरे पास में एक्चुअली, तो I think हो जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों देखते हैं कि कैसा निकलता है अंदर से फोन गैलेक्सी A7, और ट्रिपल कैमरा है। तो देखते हैं भैया क्या हुआ है इंटरेस्टिंग इस बार सैमसंग की तरफ से। दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले बॉक्स खोलते ही हमको रखा हुआ मिल जाता है यहाँ पे ये सामने फोन। मैं एक बार इसको दोस्तों रखता हूँ निकाल के साइड में, एक झलक आप देख सकते हैं पीछे ट्रिपल कैमरा कॉम्बिनेशन की। यहाँ पे दोस्तों इसके अलावा जो बॉक्स कंटेंट्स हैं वो क्या मिलेंगे हमें, मैं वो एक बार चेक करता हूँ। तो यहाँ पे है कुछ basic paper work, quick start guide वगैरह, और इसके अलावा है दोस्तों यहाँ पे सिम इजेक्टर टूल, बहुत ज़रूरी, my weapon of choice. और यहाँ पर दोस्तों इसके अलावा है ये बेसिक ईयरफोन्स जो कि इन ईयर स्टाइल नहीं है। और यहाँ पे ये है एक USB to micro USB cable. मज़ा आ जाए अगर हमें जल्दी से जल्दी इसी प्राइस रेंज में टाइप सी वाले फ़ोन्स देखने को मिल जाएं। और बाकी है दोस्तों यहाँ पे ये एक चार्जर जिसकी जो आउटपुट रेटिंग है वो है दोस्तों 5 वोल्ट्स 1.55 एम्पियर्स। ये भी अगर एक फास्ट चार्जर हो जाए तो भैया मतलब मजा सा आ जाए। दोस्तों यहाँ पे दोस्तों बात हो गई है बॉक्स कंटेंट्स की, बात करते हैं सीधा इस फोन के बारे में, जहां पे मैं इसको दोस्तों निकालता हूं इस प्रोटेक्शन से बाहर और देखते हैं कि ये हमें किस तरीके से मिलता है और क्या कुछ नया लेके आता है अपने साथ में ये ट्रिपल कैमराज के मामले में। और क्या बात है यार, डिज़ाइन तो डेफिनेटली काफ़ी दोस्तों प्रीमियम है, because यहाँ पे आपको मिल जाता है ग्लास सैंडविच डिज़ाइन और ढेर सारी प्रोटेक्शन को मैं निकालूंगा, फिर हम बात करेंगे इस फोन के बारे में। तो I hope कि और कुछ प्रोटेक्शन बाकी नहीं है। तो यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले मैं करता हूँ इसको बूट। I think की जो बैटरी है वो इसके अंदर होगी। दोस्तों यहाँ पे भैया फोन तो हो गया है डेफिनेटली ऑन, बैटरी थी इसके अंदर और यहाँ पे दोस्तों करता हूँ सेट। लेकिन उससे पहले दोस्तों अगर बात करता हूँ आपसे डिजाइन की, तो पहली ही झलक में जो ये हाथ में दोस्तों फील हो रहा है फोन, वो मुझे काफी अच्छा, काफी लाइट और काफी प्रीमियम फील हो रहा है। जहाँ पे काफी दोस्तों इसका स्लिम प्रोफाइल है और ऐसे भी जो ग्लास बैक है ये इस फोन को दिखने में और सुंदर बनाती है। और यहाँ पर दोस्तों अगर बात करता हूँ फिजिकल ओवरव्यू की, तो ये जो राइट साइड है यहाँ पे दोस्तों ये है फिंगरप्रिंट स्कैनर और ये बेसिकली एक बटन भी है जिसको आप दबा सकते हैं। तो यहाँ पे ये बटन के अंदर दोस्तों है फिंगरप्रिंट स्कैनर जो कि है पावर लॉक अनलॉक बटन। उसके ठीक ऊपर है यहाँ पे दोस्तों button volume up and down के लिए। ऊपर की तरफ दोस्तों है यहाँ पे सेकेंडरी माइक नॉइस कैंसिलेशन को। और अगर आपसे बात करता हूँ लेफ्ट साइड की, तो यहाँ पे दोस्तों ये है इस तरफ एक सिम ट्रे। मैं इसके ऊपर देखता हूँ ओपन करके कि यहाँ पे डेडिकेटेड स्लॉट है या नहीं। सैमसंग अक्सर हमको देता है हालांकि डेडिकेटेड कार्ड स्लॉट। तो क्या बात है दोस्तों, यहाँ पे आपको मिल जाता है प्रॉपर एक स्लॉट मेमोरी कार्ड लगाने के लिए। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे नीचे की तरफ आपको जो मिलता है लेआउट वो कुछ ऐसा है कि सबसे पहले है 3.5 mm वाला हेडफोन जैक, साथ में है यहाँ पे micro USB port, primary microphone और एक स्पीकर ग्रिल। बाकी दोस्तों यहाँ पे पीछे की तरफ सैमसंग ने लगाई है कहीं पे 3300 mAh की बैटरी और बाकी दोस्तों है एकदम कंप्लीट ग्लास डिजाइन। और यहाँ पे ये जो ट्रिपल कैमरा कॉम्बिनेशन है ये है कुछ इस तरीके से, जहां पे है 24 megapixel plus 5 megapixel plus 8 megapixel का अल्ट्रा वाइड कैमरा, साथ में एलईडी फ्लैश, सैमसंग की ब्रांडिंग। तो यहां पे दोस्तों मैं जल्दी से कर लेता हूं अभी सेट और हम बात करते हैं कि कैसा होगा ये फोन और क्या क्या आपको इसके अंदर ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे। दोस्तों सबसे पहले तो मैं यहाँ पे जो है वो फेस अनलॉक को एक बार सेट करता हूं। चलो ये हो गया है डन। तो दोस्तों फाइनली जो है वो फोन हो गया है बूट और यहाँ पे मैंने सारी सारे जो ऑप्शंस दोस्तों हैं वो कर लिए थे, बहुत मेजोरिटी वाले स्किप। और यहाँ पे दोस्तों अगर आपसे बात करता हूँ पहले जाके सेटिंग्स में फ़ोन के बारे में कुछ और डिटेल्स पता लगाने की, तो दोस्तों जाते हैं जो अबाउट फ़ोन में तो मालूम चलता है कि यहाँ पे दोस्तों जो सॉफ्टवेयर है वो ये फिलहाल काम कर रहा है एंड्रॉयड वर्जन 8.0.0 पे और जो सैमसंग एक्सपीरियंस का वर्जन है वो है 9.0। और यहाँ पे दोस्तों सिक्योरिटी अपडेट है वो है सितंबर के महीने का, तो ये एक अच्छी बात है। बाकी दोस्तों यहाँ पे मैंने फिलहाल के लिए फेस अनलॉक को तो सेट कर लिया है, एक बार वही ट्राई कर लेता हूं। मैंने देखा और अनलॉक हुआ, हल्का से एक टाइम लेता है लेकिन ये अनलॉक होता है, मतलब पहले लॉक स्क्रीन आएगा उसके बाद में आप दोस्तों यहाँ पे इसको अनलॉक कर पाएंगे। और मैं यहाँ पे एक बार जल्दी से जाके सेटिंग्स में अपना जो फिंगरप्रिंट है उसको भी यहाँ पे करता हूँ सेट। उसके बाद में हम बात करते हैं कि भैया कैसा होने वाला है यहाँ पे एक्सपीरियंस इस फिंगरप्रिंट स्कैनर को यूज करने जो कि आता है दोस्तों यहाँ पे साइड में। तो मैं एक बार इसको फिंगरप्रिंट को करता हूँ रजिस्टर।
आप अगर अंगूठे से करेंगे तो ही दोस्तों यहाँ पे काम हो पाएगा। तो बस बहुत जल्दी जल्दी जो है वो मैं सभी एंगल्स यहाँ पे लगा रहा हूँ ताकि ये सेट हो जाए। और उसके बाद में मेरे ख्याल से जो बेस्ट रहेगा वो रहेगा कि आप जो है ओके, अभी बेस्ट जो है वो मैं सभी एंगल्स पे लगा रहा हूँ। तो बेस्ट ये है कि आप इस अंगूठे का लगा लें या फिर आप इस उंगली का लगा लें, मेरे ख्याल से ये दोनों ही कन्वीनियंट पोजीशंस रहेंगी। मैं करता हूँ यहाँ पे डन। तो यहाँ पे दोस्तों सेट हो गया है और यहाँ पे मैंने इसको लॉक किया और मैंने अभी बटन दबाया, ये अनलॉक हो गया। मैंने इसको लॉक किया, बटन दबाया और ये अनलॉक हो गया। मतलब थोड़ा सा नेचुरल फील होता है, हालांकि हल्का सा आपको यहाँ पे एक डिले मिलेगा, लेकिन बटन दबाया उसके बाद में अनलॉक हुआ। तो आपने बेसिकली कुछ ऐसा उसमें काम करेगा। लेकिन जो मेन हाईलाइट है भैया वो है यहाँ पे इसका कैमरा। और यहाँ पे दोस्तों एक बार मैं जल्दी से करूंगा एक सेल्फी टेस्ट, because वो बहुत ज़रूरी हो जाता है भैया यहाँ पे देखने को कि चीज़ें कैसे काम करती हैं। ओके, ये दोस्तों मुझे देखते ही काफ़ी एक अच्छी फोटो लग रही थी प्रीव्यू में ही, काफ़ी क्लियर भी है और डेफिनेटली काफ़ी ज़्यादा डिटेल्ड भी है दोस्तों ये वाली फोटो। तो ये है 24 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा, जहां पे आपको एलईडी फ्लैश भी मिलता है। इसका जो एपर्चर है वो है f1.9 का। तो मैं एक बार एक दोबारा फोटो लेता हूं। तो यहाँ पे दोस्तों ये है एक और सेल्फी जहाँ पे 1.9 एपर्चर आपको मिल जाता है। तो डिटेल्स डेफिनेटली बहुत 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 ज़्यादा हैं। और ऐसे में दोस्तों जो रियर कैमरा है वो कॉम्बिनेशन कुछ ऐसा है कि अगर आप देखेंगे तो जो प्राइमरी कैमरा है उसमें एपर्चर है f1.7 का। तो ये मैंने लिया दोस्तों एक नॉर्मल शॉट और अब मैं लेता हूं यहां से एक वाइड शॉट। तो ये डिफरेंस आपको क्लियरली दिख जाएगा यहाँ पे कि मैंने ये दोस्तों लिया था शॉट, ये एक वाइड शॉट है और ऐसे में ये जो शॉट लिया था ये एक नॉर्मल शॉट है। मतलब मैंने सेम पोजीशन से कितना ज़्यादा जो फील्ड ऑफ व्यू है वो कवर किया है। तो ऐसे में दोस्तों ये है इसका रियर कैमरा 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, जो कि आता है 120 डिग्री के एंगल के साथ में जो फील्ड ऑफ व्यू है वो है 120 डिग्री का। और ये दोस्तों स्टैंडर्ड आपका रियर कैमरा 24 मेगापिक्सल वाला, जहां पे आपको 5 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर भी मिल जाता है। मैं भी आपसे स्क्रीन पे कुछ और फोटो दोस्तों कर रहा हूँ शेयर इसी कैमरा को लेके। तो ये है Samsung Galaxy A7 triple cameras और काफी इंटरेस्टिंग डिजाइन। दोस्तों ये है कंप्लीट फोन। बाकी आप मुझे बताइए कि आपको ये फोन कैसा लगा और।